ऑडियो टू सुसंतति का निर्माण, लेखिका माता भगवती देवी शर्मा। शिक्षा खेल खेल की तरह। बच्चे जब इस योग्य होने लगे कि उन्हें कुछ सिखाया जाए तो उन्हें थोड़ी थोड़ी बात खेल खेल में ही सिखाना प्रारंभ करना चाहिए। उनके मस्तिष्क पर इससे सीखने का भार नहीं पड़ता। चलते फिरते, खेलते कूदते ही उन्हें गिनती, अक्षर ज्ञान तथा अन्य उपयोगी बातें सिखलाई जा सकती हैं। शिक्षित माता यह बड़ी सरलता से कर सकती है। बच्चों को प्यार दुलार तो करना चाहिए, उन्हें वात्सल्य तो देना चाहिए, पर यह भी देखते रहना चाहिए कि उनमें कोई गलत आदत तो नहीं पनप रही है। एक आंख प्यार की और एक आंख सुधार की होनी चाहिए। गलत व्यवहार या आदत को प्यार और प्रोत्साहन के द्वारा दूर करें। कभी दंड भी देना पड़े तो उसका औचित्य भी बच्चे को समझाना चाहिए। ऐसा न कर पाने की शिकायत कम और ऐसा करने की प्रशंसा अधिक करते रहना बच्चों को सुधार की ओर शीघ्र ले जाता है। प्रशंसा की सुधार शक्ति का उपयोग करना चाहिए। बच्चों को प्रोत्साहन और बढ़ावा तो देते रहना चाहिए, किंतु उनमें अहम भावना न बढ़ने पावे, इसका भी निरीक्षण करते रहें। बच्चों को पढ़ाई लिखाई की याद दिलानी पड़ती है। वे प्रायः अपनी धुन में लगे रहने से भूल जाते हैं। लिखाई पढ़ाई की ही नहीं, समय पर खेलने का भी उन्हें स्मरण कराएँ। बच्चों के सामने पारिवारिक झगड़े और आपस की ईर्ष्या द्वेष की चर्चा वार्ता नहीं करें। उनके सामने पक्षपात का व्यवहार भी करना ठीक नहीं। भाई बहन में बहन को कम और भाई को ज़्यादा, बहन को बुरा और भाई को अच्छा, यह व्यवहार भी गलत है। लड़के लड़की के पक्षपात बच्चों के सामने ही नहीं, पीछे भी करना अनुचित है। बच्चों में भाई भाई, बहन भाई में प्रेम बढ़े, एक दूसरे के लिए त्याग करें, अधिक चाहें, इस प्रकार की शिक्षा व्यवहार से उन्हें मिले तो अच्छा हो। इस प्रसंग की कथा कहानियां भी उन्हें सुनाते रहें। बच्चे नटखट होते हैं, उन्हें कुछ काम चाहिए, इसलिए वे तोड़फोड़ में ही जुट जाते हैं। उन्हें तोड़फोड़ से मोड़ने के लिए अपने नियंत्रण में उनके अनुकूल छोटा मोटा काम दें, जिसमें उसकी शक्ति और बुद्धि लग सके। ऐसा भी ना हो कि उसका उत्साह टूट जाए। ऐसा करना चाहिए कि उसका लगाव आपके बताए काम की ओर मुड़ जाए, व्यर्थ की तोड़फोड़ हानि भी बच जाए और उसका नियंत्रण हो जाए। सर्वांगीण विकास। बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए उनकी शिक्षा की समुचित व्यवस्था हो। उन्हें उपासना क्रम में लगाया जाए। अपने साथ संध्या गायत्री जप, आरती पूजा में साथ रखकर उन्हें सिखाएं। नियमित उपासना उनके जीवन क्रम में रहे, उनमें ऐसी भावना होनी चाहिए। समय पर व्यायाम, खेल और मनोरंजन भी आवश्यक है। केवल पढ़ने लिखने पर ही जोर न देकर सर्वांगीण विकास के लिए यह सब भी आवश्यक है। समय पर थक जाने पर विश्राम भी उतना ही ज़रूरी है जितना भूख लगने पर भोजन। इन सब की शिक्षा बच्चों को मिलना चाहिए। समझदार महिलाओं को इसका ध्यान रखना पड़ता है।
शिक्षा के क्षेत्र में केवल कोर्स की किताबें न रटते रहें, उन्हें अच्छा बाल साहित्य जुटा कर देना चाहिए, जिससे मनोरंजन के साथ उनके सामान्य ज्ञान की वृद्धि होगी। बच्चों को विद्यालयीन प्रतियोगिताओं में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करते रहना चाहिए। बच्चों को शिष्टाचार, सहकारिता, उदारता, श्रमशीलता, समय की पाबंदी की शिक्षा व्यवहारिक रूप से देना चाहिए। इनके बिना उनका सर्वांगीण विकास संभव नहीं। बच्चों को अपने साथ रखकर लोक व्यवहार सिखाना चाहिए। छोटी छोटी जिम्मेदारियाँ उनके ऊपर डालने से तत्परता का विकास होगा। ईमानदारी से व्यवहार करना सीखें। इसके शिक्षण के लिए उन्हें छोटे छोटे काम, बाजार से सामान लाने, किसी को लेने देने, पहुँचाने के लिए धनराशि सौंपना चाहिए। आपस में बांटने और उसका उपयोग करने के लिए त्योहारों, मेलों के अवसर पर इसका परीक्षण हो सकता है। सभाओं, प्रवचनों में बच्चों को अपने साथ ले जाने से वहाँ के नियमोपनियम बच्चे सीखते हैं। उन्हें अच्छी बातें सुनने को मिलती हैं। अपनी सभाओं, गोष्ठियों में ले जाया करें। उन्हें छोटे छोटे गीत, बोध कथाएँ और संस्मरण आदि सुनाकर, याद कराकर बोलने के लिए प्रोत्साहित कर सकती हैं। इससे उनकी योग्यता बढ़ेगी, सभा सोसाइटी के नियम सीखेंगे और बोलने, बात करने का साहस भी बढ़ेगा। धीरे धीरे वक्तृत्व कला का अभ्यास भी होगा। मित्र मंडली पर नियंत्रण। बच्चों के बाहर खेलते, स्कूल जाते कुछ मित्र हो जाना स्वाभाविक है, किंतु वे मित्र कैसे हैं इसकी जानकारी रखना आवश्यक है। उनकी मित्र मंडली पर नियंत्रण होना चाहिए। एक तो घर का वातावरण ही ऐसा मनोरंजक और आकर्षक रखें जिससे वे मित्रों में रुचि न लें। फिर भी मित्र कुछ तो होंगे ही। उनके मित्र ऐसे हों जिनसे उनमें दुर्गुणों, दुराचरणों का समावेश न हो। होना तो यह चाहिए कि मित्रों से उनमें सहकारिता, सहयोग, सहायता के तत्वों की वृद्धि हो। इसकी सिद्धि के लिए उन्हें सत्संगति के लाभ और कुसंगति की हानियों की कथाओं, संस्मरणों द्वारा जानकारी देते रहा जाए। मित्रों को अत्यधिक महत्व देकर जीवन में असंतुलन पैदा करने वाले किशोर अधिकांश वे होते हैं जिनकी मित्रता तथा मनोरंजन की भावना का निर्वाह परिवार में नहीं किया जाता। हमारे शास्त्रों में उल्लेख है कि किशोर अवस्था प्राप्त होने पर बालक के साथ मित्रता का व्यवहार किया जाए। इसका अर्थ यह नहीं कि शिष्टता, शालीनता की मर्यादाओं की उपेक्षा की जाए। होना यह चाहिए कि बच्चों को अभिभावकों से हृदय की बात कहने सुनने में झिझक घुटन का वातावरण न रहे। मर्यादापूर्वक हंसने हंसाने से लेकर उनकी मनःस्थितियों को सुन समझकर परामर्श देने का काम परिवारों में भली प्रकार चलाया जा सकता है। ऐसा हो सके तो बच्चों को मित्रों के साथ आवश्यकता से अधिक रहकर बहकने का खतरा नहीं रहता।
एक मूल भूल यह हो जाती है कि अभिभावक आदर्शों की या तो एकदम उपेक्षा कर जाते हैं अथवा उन्हें बच्चों पर बुरी तरह थोप देते हैं। खान पान से लेकर पहनाव उड़ाव तथा मनोरंजन तक के प्रसंगों में आदर्शों का समावेश तो किया जाए, किंतु बच्चों की रुचि की भी एकदम उपेक्षा न कर दी जाए। यदि इसका समुचित संतुलन न रखा जा सका तो बालक बाह्य नियंत्रण के कारण मजबूरी में तो उनका निर्वाह करते हैं, किंतु अवसर मिलते ही बागी हो जाते हैं। जिनकी रुचियों की पूर्ति का उचित ध्यान रखा जाता है, उन्हें चोरी छिपे मित्रों की सहायता से अपनी रुचि पूरी करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। उचित रुचि की पूर्ति भी चोरी छिपे करने से उनकी दशा बिगड़ जाती है। लुक छिपकर मन की तुष्टि का क्रम चालू होते ही फिर अनुचित क्रम भी प्रारंभ हो जाते हैं। अस्तु, मित्रोचित सहजता का बोध बच्चों का परिवार में होते रहना उनके तथा परिवार के लिए कल्याणकारी है। प्रौढ़ता का विकास। किशोर अवस्था में क्रियाशीलता का उभार बच्चों में आता है और उन्हें कुछ अधिक करने का उत्साह होता है। उनकी इच्छा के अनुसार ऐसे मौके दिया करें जिनसे उनकी क्रियाशीलता बढ़े, उनका विकास उचित दिशा में चले। इस पर एक दृष्टि रखी जाए। उसी के साथ आत्मसंयम और ब्रह्मचर्य जैसे गुणों का महत्व समझाया जाए। छोटी उम्र से ही अच्छे कपड़े पहनने, घूमने फिरने और कार्यक्रमों, मेलों में स्वतंत्र रूप से विचरने की इच्छा तीव्र होती है। उनमें अच्छे शौक और हॉबी पैदा करके उनमें लगाना चाहिए। स्काउटिंग, एनसीसी, समाज सेवा जैसे कार्यक्रमों के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। किशोर अवस्था बच्चों के लिए बड़े महत्व की होती है। इस आयु में उनमें चंचलता आती है, क्रियाशीलता बढ़ती और बड़ों के अनुकरण कार्य रूप में परिणित करने का मन करता है। उसी उम्र में बच्चे दुर्व्यसन भी सीखते हैं, कुमार्गगामिता की ओर भी कदम बढ़ाते हैं। अतः उनके ऊपर कठोर दृष्टि इस प्रकार रखी जाए कि उन्हें पता न चले और हर तरफ उनकी निगरानी होती रहे। गलत दिशा में बढ़ते जहाँ भी देखा जाए, उन्हें प्रेम से उसके संबंध में एकांत में समझाया जाए, जिससे उधर कदम बढ़ने से पूर्व ही रोका जा सके। किशोरावस्था के पश्चात युवावस्था में प्रवेश करने पर विवाह की आवश्यकता होती है। वे एक जीवन साथी चाहते हैं। विवाह की चर्चाएँ शुरू होती हैं। विवाह की चर्चाएँ भद्दे रूप में बच्चों के सामने नहीं करना चाहिए। उनसे इस आधार पर व्यंग और छींटाकशी आदि सर्वथा त्याज्य माने। विवाह के आदर्श, आवश्यकता एवं मर्यादा संबंधी चर्चाएँ इस तरह करें कि उन्हें सुनने समझने का अवसर मिले।
शादी ब्याह के संबंध में उनसे सलाह तो लेना चाहिए, पर गंभीरतापूर्वक उनकी रुचि जानना चाहिए। यदि उसमें कुछ अनुचित जान पड़े और उसमें सुधार की आवश्यकता पड़े तो इस कुशलता से उसका समाधान करें कि उसे ठेस न लगे, उसकी रुचि की उपेक्षा न हो। विवाह से पूर्व कन्या हो या पुत्र, दाम्पत्य के महत्व, औचित्य और आदर्श का बोध चर्चाओं और साहित्य के माध्यम से करा देना बहुत ही आवश्यक है। विवाहोत्सव शालीन, मितव्ययता पूर्वक पवित्र संस्कार के रूप में हो, इस संबंध में भावना जागृत की जाए। विवाह में शोर शराबे, तड़क भड़क, फिजूल खर्ची और दिखावे की रुचि को हतोत्साहित करना चाहिए। बच्चों की आयु बढ़ने के साथ साथ उनमें क्रमशः उत्तरदायित्वों का वहन करने की वृत्ति तथा योग्यता पैदा करनी चाहिए। लोग बहुधा दुलार के कारण बच्चों को उत्तरदायित्वों, परेशानियों से मुक्त रखते हैं। यह स्थिति बाद में दुखद सिद्ध होती है। उस दशा में अभिभावक शारीरिक दुर्बलता के कारण भजन पूजन अथवा समाज सेवा के लिए अपने ऊपर से जिम्मेदारियां हटाना चाहें तो भी नहीं हटा पाते। बच्चों पर भी जब अचानक उत्तरदायित्व आ पड़ते हैं तो वे कष्ट अनुभव करते और दुख पाते हैं। अस्तु, समझदार अभिभावकों को चाहिए कि एकदम असमर्थ होने अथवा देह छूटने के पहले ही बच्चों को क्रमशः उत्तरदायित्व संभलवाने का क्रम चालू कर दें। यह कार्य स्वार्थ एवं परमार्थ दोनों ही दृष्टियों से उचित है। इस प्रकार यदि संतान के संबंध में थोड़ी सी सावधानी रखी जाए, थोड़ी सी जानकारियाँ बढ़ाई जावें, तो बच्चों का भविष्य अपनी सुख शांति तथा राष्ट्र एवं समाज की सुव्यवस्था जैसे अनेक लाभ एक साथ पाए जा सकते हैं।